पड़ा Carbon Anides Compound Carbon Anides Compound में जिते भी और्गिनिक कंपाउंड्स हैं उसमें आपके एलकेंस, एल्डिहाइड, कीटोन, अमीन, कार्बॉकजलीक एसेड बैसे तो बहुत बड़ा संसार है और्गिनिक केमिश्ट्री का पर मैंने यह सोचा है कि मैं कम से कम एक या दो important naming reaction को अपने वीडियो में डालूँगी और इतने इजलिश्टिप में डालूँगी कि हर बच्चे को समझ में आई तो आज मैंने जो topic उठाया है वो है आपका aliphatic amine aliphatic amine और aliphatic amine बनाने के laboratory method या ऐसे कोई भी जो बहुत ही important reaction है जैसे question आगया कि ethyl amine को lab में कैसे prepared कर दें या आपके सामने question आगया what is the halfman bromamide reaction तो मैं जो है आज जो amine से 2 reaction पढ़ाऊंगी एक halfman bromamide reaction और एक में पढ़ाऊंगी आपको smith reaction दोनों ही reaction में common है कि यह दोनों ही reaction aliphatic amine के formation में participate करते हैं means इन दोनों processes के द्वारा हम aliphatic amine को point कर सकते हैं तो अब मैं पार पर aliphatic amine aliphatic amine word यूच कर रहे हूं तो what is the aliphatic amine aliphatic amine is the derivative of ammonia means ammonia के derivatives क्या होते हैं वो amines कहलाते हैं जैसे यह हो गया आपका ammonia जब ammonia का hydrogen किसी alkyl group की द्वारा substitute होता है यह replaced होता है तो जो compound form होता है उसको हम लोग तो अमीन बोलते हैं अब वो अन्द बेसिस आप अटेजमेंट आफ नाइट्रोजन एंड एलकाई ग्रूप इस डिवाइड इंटो पार्ट और क्लासिफाइड इंटो थी थी पार्ट प्राइमरी सेगेंड एंड टर्सरी सम्टाइम्स आप देखें कि क्वार्ट्री स्टार्ट इस आल सो फाल तो यह आपने जाना अब यहां पर एक और बेसिक चीज है कि वाट इस अल्पेक नेम आप एलिफाटिक अमीन इस एलकेन अमीन इलकेनमीन अब बोत सकते हैं अलकेनमाइन यह मैं हिंदी और इंग्लिस दोनों मेडियम के बच्चों को अच्छे से समझ में आए इस लिए मैं जए डबल लेंग्विज यूज कर रहे हूं वाई लें लुजन वोती है तो जान लेजीए कि कार्बन नंबर से ही आप डिपाइंट करते हैं कि कौन सा एलकायि ग्रॉफ है पहला अगर कोई किसी में रचेंट है तो आप इतना जान लेजिए स्टाइटिं मां से होती है में से पहला क्या हो जाएगा आपका मैं लाइन फेना माइन प्रूपेना मायन, फिर आपको पता है कि आप लॉंग चैन देखते हैं, अगर लॉंग चैन के साथ कुछ आलग सब्सक्राइड है, तो आप उसके एकारडिंग प्यार्टी के एकारडिंग नॉमेंकलिशत, हम लोग क्या करते हैं, नुट दंग करते हैं, पर क्योंकि मैंने इ उठाया है, तो यह आपके सामने बेसिक इंट्रूडियूस किया मैंने, अब मैं उसको प्रिप्रेशन मेठड की बात करती हूं, चलिए, यह है आपके सामने, सब्सक्राइड पहला रियक्शन में लिख रहे हूं, हाप मैन ब्रोमा अमाइड रियक्शन, कभी-कभी क्या होत है, जैसे हाप मैन ब्रोमा अमाइड, मतलब यह कहीं अमाइड की बात कर रहा है, और प्लस यह ब्रोमा की बात कर रहा है, ब्रोमा में ब्रोमेन वाटर, ठीक है, ब्रोमाइन वाटर, और अब यह जान लीजिए, कि हाप मैन ब्रोमा अमाइड रियक्शन हम यूज किसमें करत तो आप में रोमामाइड में एकशन क्या होता है वैं माइड इस टेटेट विजो में वाटर और पोडेसियुम हाइट्रोचाइड अलफेटिक अमीन फॉर्म और प्रामीरी अमीन फॉर्म तो यह हमारा हो गया अमाइड और यह हो गया आपका ग्रोमेन बाटर कर दीजिए प्राइमरी अमें हमारा क्या होता है अब इस पे आर एलकाइल ग्रोप है आप किसी को भी आइड कर सकते हैं अब रेखिए नमबर आप एक नमबर कारवन क्या होती ही डिक्रीज होती है अभी पॉइंट नोट करिए एक बहुत इंपॉइटन पॉइंट है कि इसमें एलकाइल आइसो साइनेट आइसो साइनेट में इंटर्मेडियन इसे इंपॉइंट को इसको आपको कभी-कभी हाप मैं ब्रोमईट डिक्रेडेशन बहुतें इसमें क्या होता अपका इलकाइल इसके साथ सिफ्ट हो जाता है यहां पे बना लेता है यह बांड और यह बनता है आर एंट इतनी पॉइंट याद करिएगा कि हाप में रोमाइड में अमाइड अमीन में कनवर्ट होता है प्रोमीन वाटर और पोटेसियम हाइड्रोकसाइड के प्रजिंस में लेकिन एक इंपॉर्टन नोट करके लिख दीजिएगा इलकाइल आइसो साइनेट इस मुझ भी प्रिपेर याद आपको बताओंगी पर अभी मैं आपको इसको इंट्रुट्यूस करते हुझ यह आपको सिंपल वे में समझाना चाहरे हों कि अगर किसी से कोई और यह अप्लीट करने को आ गया या इसी पूछ लिया कि हपमें प्रोमाइड रियक्शन में कौन सा इंटरमेडियर बनता है तो आपको कन्फ्यूज करने के लिए बहुत सारे ओप्शन देंगे तो आप अलकाइल आपसुसायनेट लर्ण करिएगा और यह फार्मूला आर अलकाइल ग्रूप है इस में भी मिठायल इठायल चीए रियक्शन नमर शेकंड देखते हैं इसमिट रियक्शन इसमिट रियक्शन में तो इसो कुछ भी नहीं चुपा हुआ है पर इसमिट रियक्शन को आप जान लेजिए कि इसमिट रियक्शन क्या होता है कि जब भी कॉर्बाग्जिलिक एसीड देखिएगा जब भी कॉर्बाग्जिलिक एसीड को हाइड्रोजोईग एसीड के साथ हाइड्रोजोईग एसीड क्या होता है HN3 नोट करियेगा है कार्भॉजलीक असट बन कार्भॉजलीक असट इस टेट विथ हईडराजोग असट इन प्रजेंस आफ पांसंट्रे H2SO4 अमीन इस पॉर्म स्मिट रेक्षण विथ हईडराजोग इस टेट इस टेट इस टेट अब कॉंसंट्रेट H2SO4 आल्वी प्रांधी अमेनिस यहां पे भी एक कार्भन कम होता है और यह आपकी CO2 की टरमिक होता है रिलीज हो जाता है ठीके और बहुत सारी प्रोस्टेज होते हैं जैसे साइराइड का रिडक्षन कर देते हैं तो भी आपका अमीन बनता है इसमें जोए कार्भन कम नहीं होता है यहां पे क्या हो जाता है आज जी एस्टू अब आपको रिडक्षन रिजेट पता होता है जैसे साइन अगर किसी को और भी कोई एसी केमकल रिएक्षन है जो इजी श्टिप में जानना है तो प्लीज मेरी कमेंट वॉक्स में कमेंट करिएगा अगर मेरी पढ़ाने के तरीका आपको सही लग रहा हो तो इसे लाइक करिएगा और हाँ मेरी चैनल को सबस्ट्राइब